भारत के पूर्व चीफ सेलेक्टर क्रिस श्रीकांत ने कहा यानि की कृष्णा मचारी श्रीकांत ने कहा कि वो इस साल ऑस्ट्रिलिया में होने वाले टी-20 वर्ल्ड कप के लिए श्रिकार धवन के जगा केल राहूल को टीम में रखना पसंद करेंगे आपको बता देए कि धवन लंबी अवधी के बाद अंतर अश्री क्रिकेट में वापसी कर रहे हैं उनकी अनूपस्तिती में राहूल स्रीमीत ओवरोग की क्रिकेट में सलामी बलेबाज के एक स्थान के लिए प्रबल दावेदार के रूप में उबरे श्रीकांत ने एक TV चैनल से कहा श्रीलंका के खलाफ रन माइने नहीं रखते अगर मैं चैन समीती का अध्यक्ष होता तो मैं T20 वर्ल्ड कप के लिए श्रीकरदवन का चैन बिलकुल नहीं करता उनके और राहूल की बीच कोई प्रतिस परधा नहीं है चौते साल के श्रीकरदवन ने पिछले साल अगस्त में वेस्ट इंडी से खलाफ ओट आफ स्पेंड में अपना आखरी वंडे इंटरनाशनल मैच खेला वहीं लोकेश राहूल ने वेस्ट इंडी से खलाफ पिछले साल दिसंबर वंडे सीरीज में अच्छा प्रधर्शन किया तो मैं याब BCCI के पूर्व चीफ सेलेक्टर कृष्ण मचारी श्रीकान उन्होंने कहा है कि अगर मैं चीफ सेलेक्टर होता BCCI का अब तो ऑस्ट्रियम होने वाले विश्व टी 20 वर्ल्ड कप में मैं शिखर धवन के जगा केयाल राहूल को रोहिच शर्मा के साथ देखना चुआ था नेक्स्ट नाने स्पोर्स की रिपोर्ट